नमस्कार दोस्तों कैसे आप सब स्वागत है आपका गॉर्मेंट जोब सूचना में दोस्तों आज ही हमने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें हमने डीटर प्लेस बी से रिलेटिड पांच निव अफडेट आपके साथ से एर किये थे अभी अभी DSSB की तरफ से फिर से रजल्ट नोटिस आये हैं जिसमें एक बहुत बड़ा रजल्ट नोटिस है पीजीटी फीजिकल एजुकेशन से रिलेटिड इसलिए आपके लिए नई वीडियो प्रवाइड कर दी है दोस्तों देख लेते हैं यह रजल्ट हम और इसके रजल्ट पोस्ट वोड है 87 अपन 20 और इसमें जो टोटल वेकेंट पोस्ट थी हमारी वो थी 692 जिसमें EWS की 27, जर्नल की 249, OBC की 253, SC की 84, ST की 79 पोस्ट थी और यह जो हमारा एकजाम कंड़क्ट हुआ था यह हुआ था 282011 को जिसमें टोटल जो कंड़ीडेट अपियर हुए थे वो हुए थे 9,018 उसमें से 944 कंड़ीडेट ऐसे हैं जिन्होंने कट ओफ के एकवल या उसे ज़्यादा मार्क्स लिए हैं लेकिन उनमें से 858 कंड़ीडेट को ही मौका मिल रहा है एडोजर फिल करने का क्योंकि जो बा लिए देख लेते हैं कटेक्री वाइज इसकी कट ओफ कितने रही हैं तो EWS की कट ओफ है 81.56 जर्नल की है 90.06, OBC की है 71.56, SC की है 64.35, ST की है 72.49, तो दोस्तों अब की बार जो DTSB की कट ओफ है वो बहुत ही कम रही है केवल पासिंग माक्स ही आ रहे हैं और बहुत जाज़ा देख सकते हैं कि बहुत ही कम रही है हमारी कट ओफ रजल्ट देखने के लिए हमारे वीडियो देख सकते हैं या फिर आप DTSB ऑनलाइन पर जाके वहां पर अपना रजल्ट चेक कर सकते हैं तो आप अपना रजल्ट चेक कर लिजिए और आपका E-Dosier फिल कर दीजिए जिन आपको आपके सारे डोकमेंट्स अपलोड कर देने हैं तो दोस्तो जिन जिन को अभी यहां पर क्वालिफाई हुआ है उन सभी को कॉंग्रेशिलेशन जल्दी से जाए और अपना E-Dosier फिल कर दीजिए तो दोस्तो देख लेते हैं आज की दिन का अगला नोटिस तो दोस् से डोकमेंट्स उनको अपलोड करने हैं तो यहां से आप अपने रोलंबर चेक कर लीजिए टोटल यहां पर 48 कंडिडेट देवे हैं तो आपने यहां से रोलंबर और यहां पर डोकमेंट्स चेक कर लीजिए और इनको अपना E-Dosier फिल करना है और जो E-Dosier फिल करने का ज नोटिस देख लेते हैं अगला जो नोटिस है हमारा वो है पोस्ट ओफ असिस्टेंट इचर नार्सरी पोस्ट कोड है 16 अपो 19 और यह भी इडोजियर फिल करने के रिगार्डिंग है रोलंबर दिया हो है और सामने कौन-कौन से डोकमेंट्स रिक्वाइड है वो दिये वे हैं तो इनको सेकंड अपरचुनिटी मिली है कि वो अपना इडोजियर फिल कर दे तो दोस्तो यह फाइनल अपरचुनिटी है इसमें आपको अप्लोड कर देना है वरना आपका दोस्तो अगला नोटिस चेक कर लेते हैं तो दोस्तो यह रेजल्ट नोटिस आईए है असिस्टन टीचर नर्सरी पोस्ट कोड है 16 अपर 19 और यह भी इडोजियर फिल करने के रिगार्डिंग है यहां पर 32 कंडिडेट्स के रोलंबर यहां पर दिये वे हैं और सामने रिक् करने का जो टाइम मिला है वो मिला है 21-21 से 11-21 के 20 10 दिन का टाइम मिला है तो जल्दी से जल्दी जाईए अपना रोलंबर यहां से देख लीजे और आप अपने रिक्वाइट जो डोकुमेंट्स हैं वो अपलोड कर दीजिए तो दोस्तो यह थी आज की हमारी ृट्रिपल आपने वान